Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको लहंगे ब्लाउज़ की फिटिंग करने का बहुत आसान तरीका बताऊंगी, साथ ही शोल्डर सिलाई के लिए एक अच्छा सा ट्रिक बताऊंगी जिससे जो है आप इस तरह से फिनिशिंग देकर शोल्डर की सिलाई कर सकते हैं। देख सकते हैं दोनों तरफ एकदम परफेक्ट फिनिशिंग आई है और कहीं से भी धागा नहीं निकल रहा है। तो उससे पहले चैनल पे को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा हमारे ब्लाउज़ का बैक पार्ट, जो कि यहाँ पर मैंने एक पान शेप का नेक कट किया है। आपको बस मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को रखना है और नेक वाले हिस्से को इस तरह से साइड स्टिच कर लेना है। जिस भी शेप का आपका नेक है आप इस तरह से जो है इसको बना सकते हैं और इसमें छोटी-छोटी हमें कट लगा लेनी है। शोल्डर का हिस्सा थोड़ा सा मैं कट कर लूँगी और अब इसको नाखून से प्रेस करते हुए अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ देखिए नेक का शेप हमारा आ चुका है। अब हमें इसको अपने फ्रंट पार्ट के साथ इसकी शोल्डर अटैच कर लेनी है। तो देखिए हमेशा हमें याद रखनी है कि अस्तर वाले साइड में हमें अस्तर और मेन फैब्रिक की तरफ मेन फैब्रिक को ज्वाइन करना है। तो यहाँ देखिए मैं अस्तर की तरफ पहले अस्तर को ज्वाइन कर ले रही हूँ। आपको बस शोल्डर की तरफ जो नेक है हमारा, वो नेक की तरफ आपको एकदम इक्वल रखना है। जो भी आपका कपड़ा छोटा बड़ा हो वो आपको आर्म होल की तरफ यानी बाह के तरफ रखनी है। अब बस इसको फोल्ड करके एक और सिलाई लगा लेंगे शोल्डर पे और फिर हमारी जो है एकदम पक्की सिलाई हमें लगा लेनी है और इससे हमारा नेक जो है एकदम फिनिशिंग के साथ रेडी हो जाएगा। इससे जो भी अंदर धागे वाला पार्ट है वो अंदर की तरफ चला जाएगा और आपको ऊपर और नीचे की तरफ दोनों तरफ जो है इक्वल फिनिशिंग मिल जाएगी। अब इस कपड़े को चारों तरफ से हम लोग स्टिच कर लेंगे और नेक पे भी एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैं चारों तरफ से स्टिच लगा लूँगी इसको।
तो फ्रेंड, जब तक मैं इसको स्टिच कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मेरी ये वाली वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर देख सकते हैं इस लहंगे की फ्रंट कटिंग कैसे की है मैंने, इसकी भी मेरे चैनल पे आपको डिटेल में वीडियो मिल जाएगी। इसके बाद देखिए जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट करके निकाल लेंगे। ये एक स्लीवलेस लहंगा बनने वाला है, तो इसकी कटिंग मैंने थोड़ी सी अलग की है। अब देखिए दूसरे साइड के नेक को भी मैंने रेडी कर लिया है। अब हम इसमें पट्टी लगाएंगे। तो ये हमारी हुक पट्टी है जिसको मैंने अस्तर से रेडी किया है। और देखिए फ्रेंड, जब नेक हमारा फिनिशिंग आ जाए नेक में तो ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें हुक पट्टी लगानी है, क्योंकि नेक जो हमारा ऑलरेडी फिनिशिंग हो चुका है, इसीलिए हम ऊपर की तरफ पट्टी को फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारी हुक पट्टी रेडी हो गई है। दूसरे तरफ हम आई के लिए एक पट्टी लगा लेंगे जिसको हमें नीचे की तरफ से लगाते हुए ऊपर की तरफ फोल्ड करना है। लेकिन इसमें भी देखिए ऊपर की तरफ हम पूरे पट्टी को अच्छे से फोल्ड करके अंदर की तरफ जो है डाल देंगे और इसको अच्छे से सिलाई लगा लेंगे ताकि नेक की फिनिशिंग बनी रहे। और इसलिए पट्टी को भी कुछ इस तरह से आपको सेट कर लेना है। ये हमारी जो है आई पट्टी बन चुकी है। अब जो है हम नेक को और ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए इसमें लेस का ऐड करेंगे। तो लेस को देखिए, जो हमारा लेस है वो एक स्ट्रेट लेस है और नेक हमारा पान शेप में है। तो इसको हम लोग, अगर आपकी पट्टी जो है चौड़ी है, आपकी लेस चौड़ी है, तो आप इसमें प्लीट्स लगा के भी जो है इसको सेट कर सकते हैं। या फिर अगर आपका लेस मेरी तरह हाफ इंच का है तो ये बहुत आसानी से जो है ये सेट हो जाता है। तो ये देखिए हमारी नेक की पूरी फिनिशिंग हो चुकी है। इसमें मैंने लेस को भी ऐड कर लिया है। अब हम नीचे की तरफ पट्टी लगा लेंगे। और यहाँ हमें एक प्लीट बनानी है।
तो देखिए इस तरह से जो हमारा बैक पार्ट भी रेडी हो जाएगा। अब हमें अस्तर वाले पार्ट में एक चाप सिलाई लगा लेनी है। तो इसी तरह मैं दूसरे वाले साइड में भी लेस ऐड कर लूँगी। देखिए यहाँ पर मैंने नेक पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। अब जो है फ्रेंड्स, इसका जो बाजू है ये हमें इसमें बाजू नहीं लगानी है, इसके लिए मैं यहाँ पर पट्टी कट कर रही हूँ। एक राउंड शेप में पट्टी कट कर लेंगे और इस पट्टी को हमें उस राउंड वाले शेप में इस तरह से बैठा देना है। हम इस पट्टी को सीधी तरफ बैठाकर अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर पाइपिंग लगाना चाहें तो भी लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं हर रोज़ कुछ नया लेके आती हूँ ताकि आप लोग घर बैठे ही कटिंग और स्टिचिंग सीख सके। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लगे तो ही एक लाइक दीजिएगा। देखिए इसमें मैंने छोटी-छोटी कट लगा ली है और अब पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हम लोग इसको सिलाई लगा लेंगे। बस एक ही जैसे हमें चौड़ाई रखनी है और सिलाई एकदम हमारी एक जैसी होनी चाहिए, इससे जो है बाजू की फिनिशिंग अच्छी आती है। तो अब चाहे तो फ्रेंड्स आप लोग इसमें बहुत सुंदर सुंदर लेस का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पाइप लेस इसमें ऐड करूँगी। तो देखिए लेस लगाने से जो है ये और ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो आप एक तो इस तरह से लगा सकते हैं और दूसरा कुछ इस शेप में भी इसको लगा सकते हैं। दोनों ही जो है देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो दोनों साइड हमें ऐसे इसको सेट कर लेना है। अब हम इसकी साइड स्टिचिंग करेंगे। तो साइड स्टिचिंग भी मैं ऐसे करूँगी ताकि कोई भी धागा ना निकले। तो देखिए दोनों कपड़ों को एक साथ रखते हुए सीधी तरफ से हम एकदम पतली वाली सिलाई लगा लेंगे। और अगर एक्स्ट्रा कपड़ा है तो आप उसको थोड़ा-थोड़ा साइड से कट कर लीजिए। इसके बाद उल्टे तरफ से आपको जितनी भी जो है फिटिंग्स रखनी हो आप उस हिसाब से यहाँ पर मार्जिन रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक एक इंच का मार्जिन रखूँगी। फिर अगर मुझे लगे तो मैं उसके बाद यहाँ पर फिटिंग्स के लिए जो है मार्क कर लूँगी। तो बस देखिए हमें इसी तरह से इसको सिलाई लगा लेना है।
और ये हमारे साइड स्टिचिंग भी हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग जिस तरह से ये सामने की तरफ है वैसे इसका बैक भी है और इसका शोल्डर भी। तो फ्रेंड्स मैं इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। ये रहा फ्रेंड्स, ये पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। सिर्फ मैंने इसमें पाइपलेस अभी तक नहीं लगाया है और साथ ही मैंने इसमें लटकन भी लगा दिए हैं जिससे ये ब्लाउज़ और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। यहाँ देख सकते हैं हुक भी ऐड हो चुकी है। तो ये सबसे सिंपल तरीका था लहंगे ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग का और साथ ही एकदम फिनिशिंग देने का। तो आप लोग भी इस तरह से अपने ब्लाउज़ को ज़रूर बनाइएगा। और आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सबको प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।